आज आपके साथ हम बहुत ही यूनिक, बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी शेयर करने वाले हैं। इसे आज से पहले आपने कभी नहीं बनाया होगा, ये तो पक्का है, क्योंकि ये रेसिपी बहुत ही यूनिक है। तो चलिए देर किस बात की, बनाना स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगेगी ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ पर हमने एक कटोरी या 500 ग्राम के जितना रोस्टेड चने लिए हुए हैं, मतलब ये भुना हुआ चना है, इसको रगड़ कर इसका छिलका हटा लिया है। इस तरीके के मार्केट में भी मिलते हैं, आप चाहें तो इस तरीके का रोस्टेड चना मार्केट से भी ला सकते हैं। तो हमने इसका जो है ऐसे रोस्ट, रोस्टेड चने ही हमने मार्केट से लाए थे, बस हाथों पे रगड़ कर और इसका छिलका हटा लिया है। तो ये हमारे भुने हुए चने बिल्कुल तैयार हैं। और मेज़रमेंट का तरीका जो यही है कि आप इसे किसी कटोरी या कप से माप कर लें, क्योंकि उसी से हम गुड़ भी लेंगे। तो यही परफेक्ट इसका तरीका होता है। इससे आप पहली बार बना रहे हैं ना तो भी ये ख़राब नहीं होंगे और बहुत ही यूनिक रेसिपी है ये। तो चलिए अब हम चाशनी बनाते हैं। तो उसके लिए हमने लेना है गुड़। तो जितने हमने चने लिए थे उतना ही हम गुड़ का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हमने पीला वाला गुड़ लिया हुआ है। आपके पास जो गुड़ हो, जैसे डार्क ब्राउन वाला होता है ना, आप वो भी गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब इसमें एक चम्मच के जितना पानी डालेंगे और इसे धीमी आंच पर हम थोड़ा सा पकने देते हैं। और इस टाइम पे आपको गैस की फ्लेम को लो रखना है, मीडियम या हाई बिल्कुल नहीं कीजिएगा, क्योंकि जो गुड़ है वो बहुत ही जल्दी मेल्ट भी हो जाता है। तो अब इसमें एक चम्मच के जितना देसी घी डाल देते हैं। देसी घी वैसे ऑप्शनल है, लेकिन इसको डालने से क्या होती है, थो, थोड़ी सी शाइनिंग आ जाती है, तो काफ़ी देखने में भी अच्छे लगते हैं और टेस्ट भी ना काफ़ी अच्छा आता है। तो ये देखिए तीन मिनट हो चुके हैं, गुड़ काफ़ी अच्छे से पिघल चुका है। और इसे क्या करना है ना, बीच बीच में आप चेक ज़रूर करते रहें। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे आपके जो रेसिपी है वो परफेक्ट अच्छे से पहली बार में ही बन पाए। तो इसमें काफ़ी अच्छे से झाग आ रहे हैं। तो चलिए अब इसको चेक कर लेते हैं। तो इसे ना आप 30 से 40 सेकंड के अंतराल पर आप चेक ज़रूर करते रहिएगा। अगर आप पहली बार भी बना रहे हैं तो भी अच्छे से बना पाएंगे, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो पानी में हमने कुछ ड्रॉप डाली है। अब इसको हम इसकी बॉल्स बनाने की कोशिश करते हैं। और ये देखिए बिल्कुल ये लूज़ है, होल्ड नहीं हो पा रहा है, बॉल्स नहीं बन रही है ना, ये देखिए फैल रहा है बिल्कुल। तो इस तरीके का टेक्सचर तो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए होगा। और अब इसे क्या करेंगे ना, थोड़ी देर के लिए हम और चलाते हैं, तकरीबन केवल एक मिनट का टाइम और इसमें लगेगा। तो बहुत सारे जब इसमें बबल्स आपको दिखने लगे, बहुत सारा झाग दिखने लगे, तो ये भी एक तरीका होता है, लेकिन इस तरीके से हर कोई नहीं समझ पाता है ना। तो इसीलिए अब आपको दोबारा से हम चेक करके दिखाएंगे। तो जो अभी हमने आपको दिखाया उसके बाद केवल एक मिनट के लिए हमने इसको और पकाया है और उतनी देर में ये चाशनी प्रॉपर अच्छे से हो गई है रेडी।
तो आप जब भी चेक करें, जब भी इसको बनाएँ ना तो बस बीच बीच में चेक ज़रूर करते रहें। और देखिए काफ़ी सारे बबल्स आ रहे हैं ना, तो चाशनी हमारी तैयार हो चुकी है। तो आपको दोबारा से भी दिखा देते हैं कि कैसा इसका टेक्सचर होता है इसको बनाने के लिए, क्योंकि चाशनी अगर आपकी थोड़ी भी ख़राब हो गई ना या हार्ड हो गई तो फिर आपका बनाना एकदम बेकार है, क्योंकि वो लड्डू अच्छे ही नहीं बनेंगे। तो चलिए अब दोबारा से चेक करते हैं। कुछ ड्रॉप हमने फिर से पानी में डाला है और अब इसकी हम बॉल्स बनाते हैं। तो आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छे से ये होल्ड हो पा रहा है और इसकी जो बॉल्स है ना वो भी बहुत ही अच्छे से बन रही है। ये देखिए ईज़िली बन पा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, कोई फैल नहीं रहा है ये। तो ये एकदम परफेक्ट तरीका है चेक करने का। तो देखिए काफ़ी अच्छे से बॉल्स बन रही है और चिपक भी नहीं रही है हाथों पे ना। तो बस इसी तरीके से आप इसको चेक कर सकते हैं। और अब सारे काम आपको फटाफट करने होंगे आगे के जो स्टेप हैं, वरना भाई इतनी मेहनत तो आपकी बेकार ही हो जाएगी। तो बॉल्स बन रही है, चाशनी हमारी रेडी है। अब हमें क्या करना है, अब इसमें जो आपको ऐड करना हो, जैसे तिल बना रहे हो या मूंगफली बना रहे हो, जो भी आप बना रहे हो ऐड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर तो हमने भुने हुए चने लिए हैं, तो ये भुने हुए चने अब इसमें डालेंगे और गैस की फ्लेम को हम तुरंत ऑफ कर देते हैं अब। तो सेम इसी तरीके से आप तिल या मूंगफली के भी लड्डू बना सकते हैं। वैसे आज तो हम भुने हुए chane ke laddu बना रहे हैं। तो अब ये देखिए गैस की फ्लेम को तुरंत बंद कर देना है और इसको बहुत ही जल्दी जल्दी से मिक्स करना है, क्योंकि जो भुने हुए चने होते हैं वो गुड़ की चाशनी को बहुत ही जल्दी से एब्जॉर्ब कर लेते हैं। जैसे तिल या मूंगफली बना रहे हैं तो उसमें इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन अगर आप ये भुने हुए चने के बनाएंगे तो आपको बहुत ही फटाफट ये काम करने होंगे, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी से चाशनी को सोक करने लगता है। तो बस हाथों पे हल्का सा पानी लगाएंगे और अब ये हल्का सा ठंडा हो चुका है, मतलब कुछ ही सेकंड हुए हैं, मिनट वो भी नहीं, कुछ ही सेकंड के बाद अब इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं, वरना फिर ये ना बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा। तो इसको बनाने के लिए आप हाथों पे थोड़ा सा पानी लगा लें, जिससे कि थोड़ी गर्माहट कम हो जाएगी और आपके हाथ जलेंगे भी नहीं और आप इसको ईज़िली कैरी कर सकते हैं हाथों पे बॉल्स बनाने के लिए। तो बस थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेंगे। तो लड्डू आपको जितने छोटे या बड़े बनाने हो उस हिसाब से आप बना सकते हैं। और ये लड्डू ना बहुत ही यूनिक है, बहुत ज़्यादा सुंदर दिखते हैं। आप किसी को भी देखते हैं तो पहले तो समझ ही नहीं आता कि ये है किस चीज़ के, चने की दाल के हैं या फिर चने के हैं। बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है ना। तो सारे इसी तरीके के हमने छोटे छोटे लड्डू बना लिए हैं, आप चाहें तो बड़े भी बना सकते हैं। और ये लड्डू बनाकर आप इसको महीने भर भी रखेंगे, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगते हैं। तो उम्मीद करते हैं आज की रेसिपी आपको आई होगी पसंद। तो वीडियो को लाइक और शेयर अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ये लीजिए भाई, सारे लड्डू तो बन चुके हैं और आपको आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट ज़रूर कीजिएगा। पसंद आई होगी ना तो अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।
और मकर संक्रांति के लिए आपको बहुत सारी रेसिपीज़ हमारे चैनल पर मिल जाएंगी, चाहे वो बहुत तरीके की खिचड़ी की हो या फिर मकर संक्रांति पे जो भी चीज़ें बनती हैं ना, सारी रेसिपीज़ आपको चैनल पर मिल जाएंगी। आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। और जो बेसन के सेव वाले लड्डू होते हैं या फिर मुरमुरा या लाई वाले लड्डू होते हैं, तिल पट्टी, मूंगफली पट्टी, मतलब बहुत सारी रेसिपीज़। तो प्लीज़ एक बार आप जाकर चेकआउट कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा और हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।